अध्याई चार परंतु आत्मा स्पष्टता से कहता है कि आने वाले समयों में कितने लोग भर्माने वाली आत्माओं और दुष्टात्माओं की शिक्षाओं पर्मन लगाकर विश्वास से बहक जाएंगे ये उन जूठे मनुष्यों के कबट के कारण होगा जिनका विवेक मानों जलते हुए लोहे से दागा गया हो जो ब्याह करने से रोकेंगे और भोजन की उस वस्तूों से परे रहने की आक्या देंगे जिन्हें पर्मेश्वर ने इसलिए सुझा कि विश्वासी और सत्य के पहिचानने वाले उन्हें धन्यवाद के साथ खाएं क्योंकि परमेश्वर की स्रजी हुई हर एक वस्तु अच्छी है और कुई वस्तु अस्विकार करने योगे नहीं पर ये कि धन्यवाद के साथ खाई चाहे क्योंकि परमेश्वर के वचन और प्रार्थना के द्वारा शुद्ध हो जाती है यदि तुम भाईयों को इन बातों की सुधी दिलाता रहेगा तुम मसीही इशुप का अच्छा सेवक तहरेगा और विश्वास और उस अच्छे उपदेश की बातों से जो तुमानता आया है तेरा पालन पोशन होता रहेगा परशुद्ध और बूड़ियों कीसी कहानियों से अलग रहे और भक्ती के लिए अपना साधन कर देहे की साधना से कम लाब होता है और भक्ती सब बातों के लिए लाबधायक है क्योंकि इस समय के और आने वाले जीवन की भी प्रतिग्या इसी के लिए है और ये बात सच और हर प्रकार से मानने के योग है हम परिश्रम और यत्म इसी लिए करते हैं कि हमारी आशा उस जीवते परमेश्वर पर है जो सब मनुष्यों का और निज करके विश्वासियों का उत्थार करता है इन बातों की आग्या कर और सिखाता रहे कोई तेरी जवानी को तुछ ना समझने पाए परवचन और चार्चलन और प्रेम और विश्वास और पवित्रता में विश्वासियों के लिए आदर्श बन जा जब तक मैं ना आऊं तब तक पढ़ने और उपदेश और सिखाने में लौनीन रहे उस वरदान से जो तुछ में है और भवश्य द्वानी के द्वारा प्राचीनों के हाथ रखते समय तुझे मिला था निश्चिन्त मत रहे उन बातों को सोचता रहे और उन्ही में अपना ध्यान लगाएं रहे ताकि तेरी उन्नति सब पर प्रगठो अपनी और अपने उपदेश की चौकसी रख इन बातों पर श्थिर रहे क्योंकि यदि ऐसा करता रहेगा तो तु अपने और अपने सुनने वालों के लिए भी उत्थार का कारण होगा